हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसी मूवी के बारे में सुना है जो मूवी यूँ तो बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप हो गई हो, लेकिन उस मूवी के फ्लॉप होने के बाद भी उस मूवी का सेकंड पार्ट बनाया गया हो? और हॉलीवुड में ऐसी बहुत सारी मूवी सीरीज़ है जिसका फर्स्ट पार्ट फ्लॉप होने के बाद भी उसके सेकंड पार्ट बनाए गए हो। और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं मूवीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या कारण रहे उस मूवी के फ्लॉप होने के पीछे और उस मूवी का सेकंड पार्ट क्यों बनाया गया था। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस लिस्ट में जो सबसे पहली मूवी आती है उस मूवी का नाम है Godzilla king of the monsters. MonsterVerse series की ये इकलौती ऐसी मूवी है जो कि बॉक्स ऑफिस पे नहीं चल पाई थी। ये मूवी Godzilla का सेकंड पार्ट है। इससे पहले Godzilla का फर्स्ट पार्ट आया था 2014 में और ये मूवी थी Godzilla का second part Godzilla king of the monster जो कि 2019 में आया था। ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे नहीं चल पाई थी, लेकिन फिर भी मॉन्स्टरवर्स की अगली movie Godzilla versus Kong movie release होने वाली थी और इसीलिए Godzilla वर्सेस कॉन्ग को इस मूवी के फेल होने के बाद भी रिलीज़ किया गया। लेकिन इस मूवी के फेलियर के बाद Godzilla वर्सेस कॉन्ग को आठ महीने तक डिले किया गया, उसमें कुछ चेंजेस किए गए ताकि 2019 वाली Godzilla king of the monster में उनसे जो गलतियां हो गई थी वो उसे दोबारा ना दोहराएं। और साल 2021 में ये मूवी यानी कि Godzilla versus Kong movie release हुई थी और इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस पे बहुत अच्छी कमाई करी थी। इसके बाद दोस्तों जो दूसरी मूवी आती है उस मूवी का नाम है ब्लेड रनर। ब्लेड रनर का सबसे पहला पार्ट 1982 में आया था जो कि यूं तो बहुत अच्छा बना था, लेकिन ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप हो गई थी। उसके पीछे का रीज़न ये था कि कई लोग ये मानते थे कि ये मूवी उस समय से काफ़ी ज़्यादा एडवांस थी, जिस कारण से वहाँ की ऑडियंस को यानी कि 1982 की जो ऑडियंस थी उन्हें मूवी कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आई। ऊपर से मूवी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग भी थी, इसको समझ पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। लेकिन उसके बाद भी स्टूडियो ने इस मूवी का सेकेंड पार्ट बनाया सालों बाद। साल 2017 में ब्लेड रनर 2049 मूवी रिलीज़ करी गई और इस मूवी का भी वही हाल हुआ जो फर्स्ट पार्ट का हुआ था। इस मूवी को भी देखने के लिए ऑडियंस ज़्यादा थिएटर में नहीं गई, जिस कारण से ये मूवी भी बॉक्स ऑफिस पे एक एवरेज ही साबित हुई। लेकिन उसके बाद भी अभी ब्लेड रनर 2099 नाम से एक सीरीज़ आने वाली है जो कि 2025 में लॉन्च होगी। इसके बाद दोस्तों इस लिस्ट की जो अगली मूवी है उस मूवी का नाम है रिडिक। इस फ्रेंचाइजी में टोटल तीन पार्ट आए हैं। पहला पार्ट आया था साल 2000 में जिसका नाम था पिच ब्लैक। ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे हिट हो गई थी और इसी वजह से स्टूडियो ने इसका सेकंड पार्ट भी बनाया था जो कि साल 2004 में आया था। मूवी का नाम था the Chronicle of Riddick. लेकिन ये मूवी जो थी second part the Chronicle of Riddick, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे बुरी तरीके से फ्लॉप हुई, जिस कारण से इस मूवी के आगे के कोई भी पार्ट बनाने का डिसीजन कैंसिल कर दिया गया था। लेकिन विन डीजल जिन्होंने कि रिडिक का रोल प्ले किया था वो चाहते थे कि रिडिक के आगे भी और पार्ट बने और इसी दौरान Vin Diesel Fast and Furious की मूवीज़ में काम करने लगे और वहाँ से वो खूब पैसा कमाने लगे। और जब उनके पास इनफ पैसा हो गया था एक मूवी को प्रोड्यूस करने के लिए तो उन्होंने रिडिक मूवी को प्रोड्यूस किया और ये मूवी रिलीज़ हुई थी साल 2013 में और ये मूवी जैसे तैसे बॉक्स ऑफिस पे एक हिट साबित हुई थी। इसके बाद दोस्तों जो अगली मूवी आती है इस फ्रेंचाइजी की उसका नाम है हेल बॉय।
हेल बॉय का जो सबसे पहला पार्ट था वो साल 2004 में रिलीज़ हुआ था और इस मूवी को डायरेक्ट किया था हॉलीवुड के one of the famous director Guillermo del Toro ने। और उन्होंने प्लान ये किया था कि वो हेल बॉय के दो पार्ट बनाएंगे, हेल बॉय जो कि 2004 में रिलीज़ हुई थी और उसके बाद वो साल 2006 में हेल बॉय का second part the golden army भी रिलीज़ करेंगे। लेकिन क्योंकि 2004 वाली हेल बॉय मूवी फ्लॉप हो गई थी, जिस कारण से Hellboy the golden army movie को दो साल डिले कर दिया गया और द गोल्डन आर्मी मूवी हमें फिर साल 2008 में देखने को मिली। और ये मूवी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनी थी, क्रिटिक्स ने भी इस मूवी को बहुत ज़्यादा पसंद किया, लेकिन उसके बावजूद Hellboy the golden army movie box office पर ज़्यादा नहीं चली, जिस कारण से स्टूडियो ने फिर इस फ्रेंचाइजी को बंद कर दिया। लेकिन उसके बाद भी सालों बाद साल 2019 में एक और हेल बॉय मूवी बनाने का स्टूडियो ने डिसाइड किया और ये मूवी इतनी बुरी तरीके से फ्लॉप हुई थी साल 2019 वाली हेल बॉय कि इसके बाद स्टूडियो ने डिसाइड किया कि वो कभी भी हेल बॉय की कोई भी मूवी नहीं बनाएंगे। इसके बाद दोस्तों इस लिस्ट की जो अगली मूवी आती है उस मूवी का नाम है जी आई जोस। जी आई जोस की टोटल तीन मूवी आई है। एक आई थी साल 2009 में G I Joe's rise of the cobra. ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे बुरी तरीके से फ्लॉप हुई, लेकिन फिर भी स्टूडियो ने डिसाइड किया कि वो जी आई जोस का सेकंड पार्ट बनाएंगे और उन्होंने साल 2013 में जी आई जोस का सेकंड पार्ट बनाया, जिसमें उन्होंने द रॉक और ब्रूस विलिस जैसे एक्टर्स को कास्ट कर लिया था। लेकिन फिर भी इस मूवी से जितनी एक्सपेक्टेशन थी ये मूवी उतनी नहीं चल पाई और ये मूवी भी एक एवरेज की कैटेगरी में ही रही। लेकिन फिर भी स्टूडियो ने जी आई जोस में एक कैरेक्टर था स्नेक आइस, उसकी एक स्पिन ऑफ मूवी बनाई साल 2021 में और जिसका बजट 110 मिलियन था, लेकिन फिर भी ये मूवी बुरी तरीके से फ्लॉप हुई। और जब से स्नेक आई मूवी फ्लॉप हुई है तब से जी आई जोस की कोई भी अपडेट हमें देखने को नहीं मिली है। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और अगर आपकी नज़र में भी कोई ऐसी मूवी है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। Thanks for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।